Assalam O Alaikum जी, this is Mehwish. कैसे हैं आप सब? Hopefully you all are doing well. जनाब आप लोगों को राइटिंग वर्क करना है मगर आप लोगों के पास लैपटॉप नहीं है, पीसी नहीं है और इसकी वजह से आप लोग अपना ये वर्क कंटिन्यू नहीं कर पाते। आज मैं आप लोगों को मोबाइल फ़ोन के थ्रू ए टू ज़ी सारा काम करना बताऊंगी। इस तरीके से आप लोगों ने अपने मोबाइल फ़ोन को यूज़ करते हुए राइटिंग वर्क करना है। मोबाइल फ़ोन के थ्रू राइटिंग वर्क बहुत ईजी हो जाता है क्योंकि मोबाइल फ़ोन आप लोगों के पास 24 आवर्स अवेलेबल होता है। सेकेंडली, आप लोग कहीं भी बैठकर इसके थ्रू वर्क कर सकते हैं। जिस तरीके से आप लोग पीसी या लैपटॉप पे वर्क करते हैं, बिल्कुल सेम मेथड से आप लोग मोबाइल फ़ोन के थ्रू भी राइटिंग कर सकते हैं। आप लोग वो सारी वेबसाइट्स अपने मोबाइल फ़ोन पर यूज़ कर सकते हैं। कुछ वेबसाइट्स ऐसी होती हैं जिनका मोबाइल व्यू थोड़ा सा डिफरेंट होता है, तो आपने उसकी सेटिंग करनी है कि आपको बिल्कुल लैपटॉप वाला इंटरफेस मिल जाए। सारी चीज़ें आज आपको मैं डिटेल में वीडियो में बताऊंगी। इसके अलावा आप लोगों को एक क्वेश्चन होता है कि आप लोगों को जो टूल बताया जा रहा है, ये वेबसाइट बताई जा रही है, क्या वो वाकई में फ्री है? तो जनाब बहुत सारी वेबसाइट्स ऐसी हैं जो आपको एक, दो या मैक्सिमम तीन मरतबा फ्री ट्रायल देती हैं, उसके बाद आपको उनका प्रो वर्जन ख़रीदना होता है। तो उसके लिए आसान सा हल है कि आप लोगों ने अपनी एक आईडी के थ्रू अपना अकाउंट क्रिएट किया, आप लोगों ने वहाँ पर maximum number of trials use कर लिए। अब जब उसने आपको कहा कि इसका आप प्रो वर्जन परचेज़ करें तो आप लोग अपने उस अकाउंट को लॉग आउट कर दें। उसके बाद आप दूसरी आईडी लीजिए, उससे अपना अकाउंट क्रिएट करें, उसके थ्रू वर्क करें। जैसे ही उसका ट्रायल वर्जन एंड होता है तो आप उसको भी लॉग आउट करके थर्ड आईडी यूज़ कर लें। तो इस तरीके से न्यू आईडीज़ को यूज़ करके आप लोग वर्क कर सकते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके अलावा बहुत सारी वेबसाइट्स ऐसी हैं जो वाइडली यूज़ होती हैं, जैसे कि आपका स्पिन बॉट है, क्विल्ट बॉट है, इसके अलावा आपका ग्रामरली है। तो ये बहुत सारे फीचर्स अपने आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट ऑफर करती हैं। आप लोग इस तरीके के टूल्स को यूज़ करके अपना वर्क कर सकते हैं। और ये ही वो टूल्स हैं जो आप लोगों के बार बार यूज़ होते हैं, हर तरह के वर्क के लिए आप लोगों के यूज़ हो रहे होते हैं। तो ये तो वैसे ही आप लोगों के पास फ्री हैं। ग्रामरली ऐसा है जिस पर आप लोगों ने अपना अकाउंट क्रिएट करना है, उसमें लॉगिन करके आप लोगों ने वर्क करना है, तो आप लोगों को काफ़ी सारे फीचर्स अवेलेबल हो जाते हैं जस्ट वहाँ पर लॉगिन करने से, यानी कि वहाँ पर अपना अकाउंट क्रिएट करने के बाद। तो उसका भी आप लोगों को प्रो वर्जन परचेज करने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा स्पिन बॉट हो गया, क्विल्ट बॉट है, ज़ीरो जीपीटी है, डुप्ली चेकर, ये सारे वो प्लेटफॉर्म्स हैं जो आप लोगों को बिना साइन अप किए ही काम करके दे देते हैं। तो इन सब को आप लोगों ने किस तरीके से यूज़ करना है आप लोगों को प्रैक्टिकली मोबाइल फ़ोन पे करके दिखाती हूँ, ताकि जिन लोगों के पास लैपटॉप या पीसी नहीं है और वो राइटिंग वर्क के थ्रू अपना करियर बनाना चाहते हैं, इस काम के थ्रू अर्निंग करना चाहते हैं, उनको भी कोई प्रॉब्लम ना हो और वो अपने मोबाइल फ़ोन को यूज़ करते हुए अर्निंग कर सकें। तो जनाब चलते हैं हम जल्दी से वीडियो डिटेल की तरफ और जानते हैं कि हमने अपने मोबाइल फ़ोन पर किस तरीके से काम करना है। लेकिन उस सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दें, एक प्यार सा कमेंट कर दें। इसके अलावा वीडियो को दो चार लोगों के साथ शेयर कर दिया करें ताकि आपके साथ साथ उनका भी फ़ायदा हो सके।
सबसे पहले तो आपने अपने क्रोम पर आना है और यहाँ पर टाइप करना है chat G P T dot com. कुछ इस किस्म का इंटरफेस आपके मोबाइल फ़ोन पर भी शो होगा। यहाँ पर नीचे आप लोगों ने चैट जीपीटी के लिए एक मैसेज लिखना है जिसमें आप लोग अपने आर्टिकल या स्टोरी का टाइटल लिखेंगे। अब आप जितना ज़्यादा अच्छा सा टाइटल एक्सप्लेन करेंगे, अपना टॉपिक एक्सप्लेन करेंगे, उतना ही अच्छा आप लोगों को आर्टिकल लिख कर दिया जाएगा। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर लिख देती हूँ write a short horror story. ये जस्ट मैं आप लोगों को समझाने के लिए इससे एक शॉर्ट स्टोरी लिखवा रही हूँ। अब देखिए इसने क्या किया कि विद इन फ्यू सेकेंड्स मुझे एक शॉर्ट स्टोरी लिख कर दे दिया जो कि हॉरर स्टोरी है। अब नीचे आप लोगों को नज़र आ रहा है, ये सबसे पहले एक आपको स्पीकर का बटन नज़र आ रहा है।
The small town of Hollow's End, an old legend spoke of a narrow.
देखें कि मैंने जैसे ही इस बटन पे क्लिक किया तो इसने मुझे ये स्टोरी रीड आउट करके सुनानी शुरू कर दी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट बटन आपके पास कॉपी का है, उसके बाद नेक्स्ट लाइक और डिसलाइक का है। लास्ट पे आपके पास जो बटन नज़र आ रहा है, अगर आपको ये स्टोरी पसंद नहीं आई या आर्टिकल पसंद नहीं आया, आप इसको रीजनरेट करवाना चाहते हैं तो आपने इस बटन पे क्लिक करना है। ये आपको अगेन रीराइट करके दे देगा, ठीक है, एक न्यू स्टोरी आपको दे देगा। अगर फिर भी आपको पसंद नहीं आई तो आप इससे अगेन इस बटन को क्लिक करके कोई और स्टोरी लिखवा सकते हैं, ठीक है। यानी कि सेम टॉपिक पर आप लोगों को बार बार ये आर्टिकल या स्टोरी जनरेट कर कर देगा जब तक आपको अपनी पसंद की स्टोरी नहीं मिल जाती। ठीक हो गया। तो जनाब इस तरीके से आप लोगों ने अपना राइटिंग वर्क करना है, यानी कि अपना आप लोगों ने चैट जीपीटी को यूज़ करते हुए आर्टिकल या स्टोरी लिखवानी है। अब आप लोगों ने यहाँ से कॉपी तो कर ली, इसको आप लोगों ने पेस्ट कहाँ पर करना है उसके लिए मैं आप लोगों को ऐप्स बता रही हूँ। आपने आना है अपने प्ले स्टोर पर और यहाँ पर आप लोगों ने गूगल डॉक्स के नाम से सर्च करनी है तो आपके सामने इस तरह के आइकन वाला जो है ना एक ऐप शो होगी। इसको आप लोगों ने अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। इसमें आप लोग अपना आर्टिकल पेस्ट कर सकते हैं। इसको आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करें तो नीचे आपको गूगल शीट्स नज़र आ रही हैं। अगर आपने एक्सेल में वर्क करना है तो आप लोग इस तरह की गूगल शीट्स बना सकते हैं। अगर आपने स्लाइड्स बनानी है जैसे कि पावर पॉइंट की होती हैं तो आप लोग पावर पॉइंट को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक इशू है और वो ये है कि बहुत सारी वेबसाइट्स ऐसी होती हैं जो आप लोगों से डॉट डॉक्स या फिर डॉट डॉक की एक्सटेंशन में फ़ाइल मांगती हैं, यानी कि वो आपसे एम एस वर्ड फॉर्मेट में फ़ाइल मांगती हैं, ठीक है। अब आप लोगों के पास जो गूगल डॉक्स में आर्टिकल या जो भी फाइल सेव होती है उसकी एक्सटेंशन होती है जी डॉक। अब हो सकता है आप जिस वेबसाइट के लिए काम कर रहे हो वो आपकी जी डॉक वाली फ़ाइल एक्सेप्ट ना करे, यानी कि गूगल डॉक्यूमेंट्स की फ़ाइल एक्सेप्ट ना करे। उसके लिए आप लोगों को अपने मोबाइल फ़ोन में एम एस वर्ड डाउनलोड करना है। उसके लिए आप लोग यहाँ पर लिख के सर्च कर लीजिए ऑफिस 360 फॉर एंड्रॉयड। आप लोगों को पूरा ऑफिस मिल जाएगा, पूरी ऐप मिल जाएगी। अगर आपने सिर्फ वर्ड डॉक्यूमेंट को एडिट करना है, सिर्फ उसी को आप लोगों ने यूज़ करना है, तो आप लोगों ने ये वाली ऐप यूज़ कर लेनी है।
आप देखिए माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एडिट डॉक्यूमेंट्स, आप लोगों ने इसके आइकन को देख लेना है। 4.5 की इसकी स्टार रेटिंग है, 11 मिलियन इसके रिव्यूज़ हैं और 1 बिलियन प्लस डाउनलोड्स हैं। बहुत ही ये इजी टू यूज़ है, सेम इसका इंटरफेस वैसा ही है जैसे कि आप लोगों को पीसी या लैपटॉप में मिलता है, ठीक है। इसको आप लोगों ने यहाँ से इंस्टॉल करना है। अगर आप लोगों को यहाँ पर काम करने में कोई मुश्किल पेश आती है या आप लोगों को समझ नहीं आती तो आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है, मैं इंशाल्लाह एक डिटेल वीडियो बना दूँगी कि आप लोगों ने किस तरीके से माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को अपने मोबाइल फ़ोन में यूज़ करना है, ठीक है। अब यहाँ पर नीचे आपको पावर पॉइंट भी नज़र आ रहा है। अगर आपने स्लाइड्स बनानी है, कोई प्रेजेंटेशन बनानी है एम एस पावर पॉइंट में, तो आप उसको भी डाउनलोड कर लेते हैं। अब इस तरीके से तो आप लोगों ने अपनी फ़ाइल सेव कर लेनी है। अब आप लोगों ने अपनी जो ग्रामेटिकल एरर्स होती हैं उनको कैसे रिमूव करना है उसके लिए मैं आपको बताती हूँ। सबसे बेस्ट जो प्लेटफॉर्म है वो है जनाब ग्रामरली। यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों को बहुत ही अच्छे रिजल्ट ये दे देता है और आप लोगों को कोई ख़ास मेहनत नहीं करनी पड़ती, क्योंकि ये आपकी करेक्शंस जो हैं वो ना सिर्फ हाईलाइट करता है बल्कि उनको ये ठीक भी कर देता है, ठीक है। इसके अलावा ये प्लेटफॉर्म आप लोगों के आर्टिकल से प्लेजरिज्म ना सिर्फ चेक करता है बल्कि उसको रिमूव करने के लिए आप लोगों को आइडिया भी देता है। आप लोगों को वो लाइन बता देता है कि जहाँ पर आपकी प्लेजरिज्म है, आपके आर्टिकल की यूनिकनेस कितने परसेंट है, वो सारा कुछ आप लोगों को बता देता है। इस पर भी मैंने आप लोगों को काफ़ी सारी वीडियोस में काम करना बता रखा है, लेकिन मोबाइल फ़ोन पर काम करते हुए अगर आपको किसी किस्म की कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, तो मैं आप लोगों को इस पर डिटेल्ड वर्क करना बता दूंगी, ठीक है। इसके अलावा अब नेक्स्ट हमारे पास जो प्लेटफॉर्म है वो है स्पिनबॉट। इसको भी हम लोग काफ़ी यूज़ करते हैं, पैराफ्रेजिंग के लिए इसको यूज़ किया जाता है। यहाँ पर मैं अपना आर्टिकल देखें मैंने पेस्ट कर दिया जो मैंने ऑलरेडी चैट जीपीटी से लिखवा के कॉपी किया हुआ था। नीचे आपने बेसिक स्पिन पे क्लिक करना है। सेम इसी तरीके से हम लोग अपने लैपटॉप या पीसी पर भी काम करते हैं, बस उसमें ये होता है कि दोनों टेक्स्ट बॉक्सेस हैं वो आमने सामने होते हैं, यानी पैरेलल में होते हैं, यहाँ पर ये ऊपर नीचे हैं, ठीक है। अब आप लोगों ने यहाँ पर नीचे कॉपी का जो आइकन है इस पर क्लिक करके अपना जो पैराफ्रेज्ड कंटेंट है उसको आप लोगों ने कॉपी कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग एक और टूल जो यूज़ करते हैं पैराफ्रेजिंग के लिए वो है जो आप क्विल बॉट, ठीक है। जैसे ही आप इसको लिखते हैं तो नीचे आप लोगों को काफ़ी सारी ऑप्शंस नज़र आ रही हैं, Quillbot, plagiarism checker, Quillbot premium, premium version यानी कि पेड वर्जन होता है, इसको तो हम लोगों ने टच ही नहीं करना, ठीक है। अब इसकी जो मेन वेबसाइट है उसको हम लोग ओपन करते हैं तो ये देखें यहाँ पर आप लोगों को बता रहा है कि अगर आपने पैराफ्रेजिंग टूल यूज़ करना है, फ्री ग्रामर चेकर है, AI text summariser, a different kind of AI detector, language translator और प्लेजरिज्म चेकर, यानी कि क्विल बॉट के थ्रू आप लोग ट्रांसलेशन भी करवा सकते हैं। अब जैसे ही मैं इस पर क्लिक करती हूँ, इस वेबसाइट को ओपन करती हूँ, ये इसका मेन इंटरफेस है, सेम वैसा ही जैसा कि आप लोगों को लैपटॉप पे नज़र आता है। यहाँ पर ऊपर आप लोगों को सारे ऑप्शंस नज़र आ रहे हैं जिनको हम लोग यूज़ कर सकते हैं और यहाँ से हम लोग वर्क कर सकते हैं। अब यहाँ पर इसको आप स्क्रॉल डाउन कीजिए, यहाँ आपको नीचे एक चीज़ नज़र आ रही है, गेट द फ्री ऐप, यानी कि प्ले स्टोर से आप लोग क्विल बॉट की फ्री ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। कैसे आप कर सकते हैं? सिंपली आप लोग प्ले स्टोर पर आइए और यहाँ पर आकर आप लोगों ने यहाँ सर्च करना है क्विल बॉट, ठीक है। आप जैसे ही ये लिखते हैं तो आपके सामने ये देखिए ऐप शो हो गई है, क्विल बॉट एआई राइटिंग। अब यहाँ इसके देख लीजिए 4.4 की स्टार रेटिंग है, 7000 इसके रिव्यूज़ हैं, मिलियंस में इसके डाउनलोड्स हैं। इसी तरीके से आप लोगों के पास जनाब दूसरी वेबसाइट है ग्रामरली की, और उसकी ऐप भी आपके पास यहाँ पर मौजूद है। यहाँ पर मैंने ग्रामरली लिखा तो आपके सामने इसकी ऐप शो हो रही है। 50 मिलियन प्लस इसके डाउनलोड्स हैं, 3.9 की स्टार रेटिंग है। इंस्टॉल इसको कर लीजिए अपने मोबाइल फ़ोन में, आप लोगों के लिए काम करना इंतहाई आसान हो जाएगा। इसको स्क्रॉल डाउन कीजिए, नीचे आप लोगों को चैट जीपीटी की ऐप नज़र आ रही है। मैंने आप लोगों को क्रोम ब्राउज़र पे वर्क करना सिखाया था, लेकिन अगर आप लोग चैट जीपीटी की ऐप डाउनलोड कर लेते हैं तो आपका काम कई गुना ज़्यादा आसान हो जाता है। नीचे आप देखिए तो गूगल ट्रांसलेट की ऐप नज़र आ रही है। इसको भी अगर आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड कर लेते हैं तो आपको बाबा क्रोम ब्राउज़र पर जाकर गूगल ट्रांसलेट यूज़ नहीं करना पड़ेगा। आप लोगों को पता है कि क्रोम ब्राउज़र पे यूज़ करना, वेबसाइट के थ्रू यूज़ करना और ऐप के थ्रू यूज़ करना बड़ा डिफरेंस होता है इन दोनों में, और ऐप के थ्रू काम करना बहुत ही इजी हो जाता है, ठीक है।
क्योंकि ऐप।
का इंटरफेस इन्होंने बहुत यूज़र फ्रेंडली बनाया होता है। इसके अलावा हम लोग एक और टूल यूज़ करते हैं जिसका नाम ज़ीरो जीपीटी है, जिसके थ्रू हम लोग अपने कंटेंट में जीपीटी कंटेंट डिटेक्ट करते हैं। तो उसके लिए आप लोग देखिए कि आप लोगों को यहाँ पर काफ़ी सारी ऐप्स नज़र आ रही हैं, जिसकी सबसे ज़्यादा हाई रेटिंग है उसको आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि अगर आपने ऐप के थ्रू काम नहीं करना तो ज़ीरो जीपीटी को आप लोगों ने सिंपली क्रोम ब्राउज़र पे आकर टाइप करना है ज़ीरो जीपीटी, ठीक है। आपके सामने ये देखिए वेबसाइट ओपन हो गई है। आप इसके नीचे आते जाएंगे तो सेम नाम की काफ़ी सारी आपको वेबसाइट शो हो जाती हैं, लेकिन ज़ीरो जीपीटी की जो वेबसाइट है वो बिल्कुल आपको टॉप पे शो होती है। इसको आप लोगों ने ओपन करना है। ओपन करके यहाँ पर सेम वे में आप लोगों ने काम करना है। इसके अलावा एक और वेबसाइट हम यूज़ करते हैं डुप्ली चेकर के नाम से। इस वेबसाइट के बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं। यहाँ पर आप लोग ना सिर्फ अपनी प्लेजरिज्म चेक करते हैं, बल्कि आप लोग अपने कंटेंट में जो एआई जनरेटेड कंटेंट होता है उसको भी चेक कर सकते हैं। आप लोग पैराफ्रेज कर सकते हैं। ये देखें, इसको मैं ओपन कर लेती हूँ, बिल्कुल सेम वही इंटरफेस है जिस तरीके से आप लोगों को मिलता है अपने लैपटॉप में। यहाँ पर देखिए जनाब, आप लोगों ने अपना टेक्स्ट पेस्ट करना है, इसको स्क्रॉल डाउन करना है, I am not a robot पे क्लिक करेंगे और चेक प्लेजरिज्म पे क्लिक करते हैं। अगर आपने ग्रामर चेक करवाना है तो ग्रामर चेक पे आप लोगों ने क्लिक कर देना है। यहाँ इसकी स्कैनिंग होती है और नीचे आप लोगों को इसकी रिपोर्ट शो हो रही है, ठीक है। अब इसकी रिपोर्ट में आप लोग देख लीजिए तो देखिए आपका आर्टिकल ज़ीरो परसेंट प्लेजराइज्ड है, हंड्रेड परसेंट यूनिक है। सेम रिजल्ट्स आप लोगों को मिलते हैं जब आप लोगों को पीसी या लैपटॉप पे काम करते हैं आप, तो आप लोगों को मैंने कई मरतबा इस तरह के रिजल्ट्स दिखाए हैं, इस वेबसाइट को आपको मैंने यूज़ करना बताया है, ठीक है। अब आप लोगों को मैं एक और चीज़ बता देती हूँ, अगर आपको इसका ये इंटरफेस पसंद नहीं आ रहा, आप लोग चाहते हैं कि आप लोगों को बिल्कुल डेस्कटॉप की तरह इसका व्यू मिले, तो आप लोगों ने सिंपली थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर आप लोगों ने डेस्कटॉप साइट पर क्लिक कर देना है। आपको इस वेबसाइट का व्यू बिल्कुल आपके डेस्कटॉप यानी कि आपके लैपटॉप या पीसी जैसा मिल जाएगा। इस तरीके का देखें, आप लोगों को मैं स्क्रॉल डाउन करके दिखा रही हूँ, तो आप लोग इस पे भी वर्क कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आप स्पिन बोर्ड यूज़ कर रहे हैं या कोई भी वेबसाइट आप यूज़ कर रहे हैं और आपको उसका डेस्कटॉप साइट चाहिए तो ऊपर ये जो थ्री डॉट्स हैं इस पर आप लोगों ने क्लिक करना है। डेस्कटॉप साइट पे आपने क्लिक करना है तो आप लोगों को आपकी जो भी वेबसाइट है उसका डेस्कटॉप जैसा इंटरफेस मिल जाएगा, यानी यानी कि सिस्टम या पीसी पे जो व्यू होता है सेम वैसा व्यू आपको मिल जाएगा। ठीक हो गया। तो जनाब ये थी हमारी आज की वीडियो। होपफुली आप लोगों को समझ आ गई होगी। अगर आपको फिर भी कोई कन्फ्यूजन आती है, किसी भी पॉइंट पे आपको कुछ समझ में नहीं आता, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं इंशाल्लाह आप लोगों को प्रॉपरली गाइड करना की कोशिश करूँगी। ठीक है, तो जनाब होपफुली आप लोग इस मेथड को अडॉप्ट करते हुए मोबाइल फ़ोन के थ्रू राइटिंग फील्ड में अपना करियर ज़रूर बनाएंगे। जब तक आप लोग इस मेथड के थ्रू काम करते हैं, मैं लेकर आती हूँ आप लोगों के लिए कोई और अच्छा सा अर्निंग का रियल और लेजिट प्लेटफॉर्म। टिल then अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।